हलो एंड वेलकम टू टेली टाकीज दोस्तों बिग बॉट सीजन सत्रा की विजेता नहीं बन पाई अंकिता लोखंडे और इस वजह से अंकिता काफी जादा गुसे में नजर आई अंकिता लोखंडे ने ना तो मीडिया को इंटरव्यूस दिये और ना ही किसी से कोई बात की बड़े ही गुसे से अंकिता लोखंडे पाटी से निकली लग रहा था जैसे विक्की से हो गई बड़ी लड़ाई क्या हुआ है कैसे हुआ है चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चानल को सब्सक लोखंडे काफी जादा नाराज नजराई मेकर से अंकिता को लग रहा था कि अंकिता के साथ बहुत जादा गलब हुआ है ना इनसाफी हुए है अंकिता सोच रही थी कि वह टूप टू में डěफिनेटली जाती और उसके साथ मेकर्ज ने गेम खेल दिया जिसकी वजह से वो काफी खफा थी ऐसे में अंकिता काफी जादा उदास मूल लेकर पार्टी में एंटर तो हुई लेकिन आपको बता दे कि पार्टी में से खबर आ रही है कि वहांपर अंकिता की बहुत बड़ी लड़ाई हो गई विकी जैन के साथ और अंकिता पार्टी को बीच में छोड़ कर ही बिग बॉस के घर से या यूँ कहें पार्टी से निकल गई और अंकिता ने कह दिया कि मुझे अब घर जाना है और मैं मीजिया को भी कोई इंटरव्यू नहीं देना चाहती हूँ जब मेकर्स ने मुझे जिताया ही नहीं मेकर्स ने मुझे टॉप थ्री में भी रखने लायक नहीं समझा तो मैं भला इंटरव्यू क्यों दूँ ऐसे में यहाँ पर विक्की ने अंकिता को काफी समझाने की कोशिश की कि मंकू तू कम से कम इंटरव्यू तो दे अगर तुझे ये भी लगता है कि तेरे साथ गलत हुआ है तो तू ये बात बोल लेकिन अंकिता ने मना कर दिया और ये कह दिया कि मुझे किसी से कोई भी बात नहीं करनी है और विक्की से कह दिया कि तू तो टॉप पांच में नहीं पहुँचाना तो तुझे नहीं पता कि मुझे कैसा महसूस हो रहा है मेरे साथ कितना गलत हुआ है वेल ये बात सुनके विक्की को भी गुसा आ गया और ऐसे में पूरी पार्टी के बीच में दोनों का तमाशा बन गया वेल दोस्तों क्या लगता है आपको क्या अंकिता ने फिजूल में बवाल करा जो वोर्ट्स मिले उसी हादार पर एलिमिनेशन हुआ था लेकिन शायद अंकिता को ये चीज चुब गई वेल आप अपनी राए हमें कमेंट्स में जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर खना आप ना भूले